नमस्कार, मैं ABHIKANT Tiwari आप सबका Mobile Filmmaking में स्वागत करता हूं। आज हम सीखेंगे, और हाँ, अगर सीखने से पहले सीखने सिखाने से पहले मैं आपको बता दूं कि अगर अभी भी आपके मोबाइल स्क्रीन के नीचे सब्सक्राइब बटन दिख रहा है तो उसे दबा दीजिए और लाइक बटन को भी दबा दीजिए और ये वाला बटन दबा के आप इसे शेयर कर दीजिए ताकि और भी लोगों को इससे फायदा हो सके। आज के टिप में हम देखेंगे कि हर कोई, मैं देखता हूं कि बहुत सारे लोग जूम करते हैं। जैसे आपने मोबाइल लिया, उसको जूम करके आप दिखाते हो, तो जब हम जूम करते हैं तो उसका पिक्सल फट जाता है, यानी उसकी क्वालिटी खराब हो जाती है। इसलिए आज हम सीखेंगे कि कभी भी, चाहे आपका मोबाइल कैमरा हो या फिर Digital कैमरा हो, कभी भी आप जूम का प्रयोग ना करें। जूम किसी काम का नहीं है। जब आपको जूम करना हो तो आप डॉली जूम करो। डॉली जूम क्या होता है? It means कि जब आप मोबाइल पकड़ते हैं तो क्या होता है कि मोबाइल को आप हाथ में लो, ऐसे आपने मोबाइल पकड़ा, मोबाइल पकड़ने के बाद स्लोली आप ऑब्जेक्ट की तरफ जाओ, कैमरे को लेके जाओ, आप साथ में जाओ। जब ऐसे आप जाओगे ना तो आपकी जो मोशन है एकदम स्मूथ जाएगी और वो जूम नहीं होगा, आपकी तरफ जाएगा। आपने मूवीज में हमेशा देखा होगा कि कैरेक्टर के ऊपर धीरे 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 focus होता है, तो वो जूम नहीं करते वो लोग, वो लोग डायरेक्टली कैमरे को लेके जाते हैं। इसका रीजन ये है। अब हम समझने की कोशिश करेंगे कि जब हम जूम करते हैं, जब आप जूम करते हो तो क्या होता है। जब आप जूम करते हैं तो वो चीजें आपके सामने तो आ जाती हैं, लेकिन वो पिक्सलेट हो जाता है, यानी उसकी जो पिक्सल क्वालिटी है वो खराब हो जाती है। एडिटिंग में आप उसमें ज्यादा काम नहीं कर सकते। अगर जूम करेंगे तो कैसा दिखेगा ये इसमें देखिए।
तो जैसा कि आपने देखा कि जो जूम होता है, आज के बाद से आपको कभी जूम नहीं करना है। आप कैमरे को लेके कैरेक्टर को फॉलो करो, धीरे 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 आप फॉलो करेंगे तो वो जो पिक्चर क्वालिटी होगी और जो आपकी shooting होगी वो बहुत बेहतर होगी। सो, आज के लिए हमारा टिप यही था कि आप कभी भी जूम का, Digital जूम का प्रयोग ना करें। आपको जब जूम करना हो तो आप कैमरे को लेकर जाएं। अगर हमारा ये टिप आपको अच्छा लगे तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और इस video को शेयर कर दीजिए ताकि और भी लोगों को इससे फायदा हो सके। Thank you so much.